हेलो दोस्तों, क्या आप सभी को पता है कि आपके एंड्रॉयड फ़ोन में एक आई बटन का ऑप्शन दिया होता है? यहाँ पे देखिए, जैसे ही मैं किसी भी एप्लीकेशन पर लॉन्ग प्रेस करूँगा तो यहाँ पे एक आई बटन का ऑप्शन दिया रहता है। मोस्टली जो एंड्रॉयड यूज़र हैं दोस्तों ये सोचते होंगे कि इस आई बटन का सिर्फ सिर्फ एप्लीकेशन के सेटिंग्स इसमें दिए होते हैं, लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं होता है। इस आई बटन के अंदर दोस्तों ऐसे खतरनाक सेटिंग्स छुपे हुए हैं, ऐसे हिडन सेटिंग्स हैं दोस्तों कि जिसको आप अगर अपने फ़ोन में अप्लाई कर दोगे तो आपका फ़ोन का जो battery Draining इशू है वो दोस्तों काफ़ी हद तक कम हो जाएगा। आपके फ़ोन का जो battery Backup ज़्यादा देर तक नहीं चलता है। सिर्फ आपको यही सेटिंग अप्लाई करना है आई बटन में, फिर आपका जो मोबाइल का बैटरी है वो दोस्तों बहुत ही ज़्यादा चलने लगेगा। तो दोस्तों आज मैं आप सभी को पांच हिडन फीचर्स के बारे में बताने वाला हूँ इस आई बटन के अंदर के। तो उसी को दोस्तों सिर्फ आपको अपने फ़ोन में अप्लाई करना है। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले हेलो दोस्तों, मेरा नाम है संदीप और आप देख रहे हो knowledge GuruJi. तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों आपके पास कोई भी फ़ोन हो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप जैसे भी किसी भी एप्लीकेशन पर लॉन्ग प्रेस करोगे तो आपको किसी भी एप्लीकेशन पर दोस्तों ये आई बटन का ऑप्शन दिख जाएगा आपको। तो सिंपली से दोस्तों आपको क्या करना है, मान लीजिए एक एप्लीकेशन पे आपको लॉन्ग प्रेस करना है और यहाँ आई बटन जो है यहाँ पे देख लीजिए ऊपर की तरफ, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो दोस्तों ये एप्लीकेशन के जो सेटिंग्स होते हैं पूरे वो खुल कर आ जाते हैं सामने। इसी में दोस्तों आपको सिर्फ पांच सेटिंग्स करना है, जिसके बाद आपका जो फ़ोन का बैटरी है वो काफ़ी लंबे समय तक दोस्तों चलने लगेगा। अगर मान लीजिए आपके फ़ोन का बैटरी कहीं पाँच परसेंट ख़त्म होता है तो ये सेटिंग आप अप्लाई कर लोगे तो आपका जो बैटरी है वो सिर्फ दोस्तों एक परसेंट ख़त्म होगा। तो सबसे पहला सेटिंग दोस्तों सब आपको करना है अपने एप्लीकेशन के अंदर। यहीं पे दोस्तों देख लीजिए जो पहला नंबर पे परमिशन लिखा हुआ है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे दोस्तों आपका जो ब्राउज़र होगा, मैं क्रोम ब्राउज़र खोला हूँ, आप कोई भी एप्लीकेशन खोलोगे तो आपका एप्लीकेशन का दोस्तों परमिशन दिख जाएगा कि आपका एप्लीकेशन क्या परमिशन यूज़ कर रहा है आपके फ़ोन का। तो दोस्तों इसको छेड़छाड़ नहीं करना है, आपको सिर्फ नीचे की तरफ जाना है। यहाँ पे देख लीजिए लिखा हुआ है remove permission and free up space. आपको सिंपली से दोस्तों अगर आपका ये ऑफ होगा तो आपको ये ऑन कर देना है। इसको ऑन करने से दोस्तों ये होगा कि आप जब इस एप्लीकेशन को यूज़ नहीं करोगे तो आपका फ़ोन जो है ऑटोमेटिकली जो ये परमिशन लिया रहता है आपके फ़ोन का, ऑटोमेटिक ये रिमूव कर देगा, हटा देगा। तो जिससे आपके फ़ोन का जो बैटरी है दोस्तों काफ़ी लंबे समय तक टिका रहेगा। तो ये था पहला नंबर सेटिंग। अब बात करते हैं दूसरे नंबर का सेटिंग के बारे में, तो वो भी आपको इसी में मिल जाएगा। तो आपको दोस्तों यहाँ पे नीचे देखे लिखा हुआ है इंस्टॉल अननोन ऐप, ठीक है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। ये दोस्तों बहुत ही खतरनाक सेटिंग होते हैं आपके फ़ोन में। अगर आप इसको गलती से ऑन किए होगे दोस्तों तो जल्दी से इसको ऑफ कर दीजिएगा। इसको ऑफ करने से ये होगा, सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों कि इसको ऑन करने से क्या होगा। मान लीजिए आप इसको ऑन कर दिए हो इंस्टॉल अननोन ऐप्स को, तो आपका जो ये ब्राउज़र है दोस्तों ये ऑटोमेटिकली किसी थर्ड पार्टी ऐप को ये लगेगा डाउनलोड करने अपने आपके फ़ोन में, तो जिससे आपका जो फ़ोन है दोस्तों स्टोरेज फुल होने लगेगा, आपका जो फ़ोन है वो हैंग होने लगेगा, फ़ोन में जो है हीटिंग होने लगेगा, आपका जो डिवाइस है दोस्तों सही से काम करेगा नहीं। इसके लिए इस सेटिंग्स को ऑफ कर दीजिएगा। अगर आप इसको ऑफ कर दोगे तो आपका ब्राउज़र जो है दोस्तों या फिर कोई भी एप्लीकेशन है बिना आपसे परमिशन लिए किसी भी थर्ड पार्टी ऐप को डाउनलोड नहीं करेगा आपके फ़ोन में। जल्दी से दोस्तों अगर आपका ये ऑन होगा जल्दी से ऑफ कर दीजिएगा दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों तीसरे नंबर सेटिंग के बारे में। तो तीसरा नंबर सेटिंग दोस्तों आपको यहीं पहले ही नंबर पे दिख जाएगा नोटिफिकेशंस का। सभी फ़ोन में दोस्तों नोटिफिकेशन ज़रूर आते हैं। जब भी आप दोस्तों अपना नेट ऑन करते हो तो जो क्रोम ब्राउज़र है या फिर कोई भी एप्लीकेशन है वो लगते हैं धड़ाधड़ धड़ाधड़ नोटिफिकेशन भेजने, तो जिससे आपको जो बैटरी है वो बहुत ज़्यादा दोस्तों ड्रेन होने लगता है। तो दोस्तों मान लीजिए कोई एप्लीकेशन आपके काम का नहीं है, मान लीजिए ज़्यादा यूज़ नहीं करते हो आप क्रोम का, अगर आपको नहीं चाहिए नोटिफिकेशन तो आप सिंपली से इसको दोस्तों ऑफ कर देना। अगर मान लीजिए आप कोई एप्लीकेशन का नोटिफिकेशन चाहते हो तो आप दोस्तों नोटिफिकेशन में जाकर जो यहाँ पे इंपॉर्टेंट सेटिंग दिखते हैं सिर्फ उसी को नोटिफिकेशन पे अलाउ करिए दोस्तों, और बाकी जितने नोटिफिकेशन है उसको अलाउ मत करिएगा। आपके नोटिफिकेशन में दोस्तों एक ऑप्शन दिख जाता है अलाउ साउंड एंड वाइब्रेशन का, तो इसको भी दोस्तों आप ऑफ कर दीजिएगा क्योंकि इसका ज़रूरत नहीं पड़ता है। जब भी नोटिफिकेशन आता है तो आपका जो स्पीकर है वो आवाज़ करने लगता है और आपका जो वाइब्रेटर मोटर है वो भी चलने लगता है, वाइब्रेट करने लगता है फ़ोन। तो दोस्तों जब ये दोनों यूज़ होंगे तो आपका जो फ़ोन का बैटरी है वो बहुत ज़्यादा ड्रेन करने लगता है। इसके लिए दोस्तों इसको भी ऑफ कर दीजिएगा। मैं इसको पूरा ही ऑफ कर देता हूँ क्योंकि मुझे क्रोम का नोटिफिकेशन नहीं लगता है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, तो इसके लिए मैं दोस्तों इसको ऑफ कर दिया। अब बात करते हैं दोस्तों चौथे नंबर सेटिंग के बारे में। तो चौथा नंबर सेटिंग दोस्तों आपको यहीं नीचे की तरफ दिख जाएगा बैटरी वाले ऑप्शन में, आपको बैटरी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अगर आपका इस दोनों ऊपर ऑप्शन पे क्लिक होगा तो आपको यहाँ से हटा के दोस्तों यहाँ जो रिस्ट्रिक्टेड का ऑप्शन दिया हुआ है इस पे आपको क्लिक कर देना है। इसको ऑन करने से दोस्तों ये होगा कि आपका जो एप्लीकेशन है वो बैकग्राउंड में दोस्तों रन नहीं करता है, और जब आपका जो एप्लीकेशन बैकग्राउंड में रन नहीं करेगा तो आपका जो बैटरी है वो काफ़ी लंबे समय तक दोस्तों टिका रहेगा। तो इसके लिए इस सेटिंग्स को यहाँ पे क्लिक कर दीजिएगा आप। इसको ऑन करने से दोस्तों आपके फ़ोन का जो बैटरी है वो 90% तक बच जाता है। अब बात करते हैं दोस्तों अगले सेटिंग के बारे में, पांचवा नंबर सेटिंग के बारे में और आखिरी सेटिंग के बारे में। तो दोस्तों आखिरी नंबर सेटिंग आपको यहीं पे दिख जाएगा, मोबाइल डेटा। इस पर दोस्तों आपको क्लिक कर देना है। अगर यहाँ पे दोस्तों मान लीजिए आपका ये दो ऑप्शन है, दोनों ऑन रहेगा तो सिंपली से आपको इसको ऑफ कर देना है। इसको ऑफ करने से दोस्तों क्या होगा, मान लीजिए कि आप जब भी नेट ऑन किए हो तो आपका जो एप्लीकेशन है दोस्तों बैकग्राउंड में डेटा को यूज़ नहीं कर पाएगा, आपका एप्लीकेशन बैकग्राउंड में रन नहीं करेगा। कभी-कभी ऐसा होता है दोस्तों आप कोई दूसरा एप्लीकेशन यूज़ कर रहे हो मान लीजिए कोई क्रोम में नोटिफिकेशन आया तो अगर इसको ऑन रखोगे आप, आपका जो क्रोम ब्राउज़र है वो भी नोटिफिकेशन भेजने लगेगा। और जब नोटिफिकेशन भेजेगा दोस्तों तो आपके फ़ोन का जो बैटरी है वो काफ़ी जल्दी जल्दी ड्रेन करने लगेगा। इसके लिए इस सेटिंग्स दोनों को दोस्तों ऑफ कर दीजिएगा तो आपका जो बैटरी है वो काफ़ी दोस्तों सेव हो जाएगा। तो यही था दोस्तों आई बटन के बारे में पांच सेटिंग्स। तो दोस्तों मैंने जो आई बटन के पांच सेटिंग्स के बारे में बताया है, तो दोस्तों आपके फ़ोन में जितने भी एप्लीकेशन है सभी के आई बटन पे जाके यही सेटिंग अप्लाई कर दीजिएगा तो आपका जो बैटरी है दोस्तों वो काफ़ी कम कंज्यूम होगा, काफ़ी कम ख़त्म होगा। तो I hope दोस्तों आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो दोस्तों वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। धन्यवाद दोस्तों।